नमस्कार दोस्तों, EG Classes के YouTube चैनल पर आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, कोविड नाइन्टीन क्राइसिस के चलते जो है वो कुछ पिछले कुछ महीनों में लोगों की जो इनकम थी, लोगों की जो इकोनॉमिक प्रोटेक्शन था कहीं से, वो सारा जो है एक तरह से रुक गया। चाहे वो फार्मर्स हों, चाहे वो बिजनेसमैन हों, चाहे वो वर्किंग क्लास हो और चाहे वो ट्राइबल लोग हों, सभी की जो इनकम का स्रोत था वो धीरे-धीरे कहीं ना कहीं से ख़त्म हो गया या कम हो गया। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए दुनिया भर की सरकारों ने कई ऐसे फाइनेंशियल पैकेजेस निकाले, कई ऐसे रिलीफ पैकेजेस निकाले जिससे कि लोगों की आमदनी बढ़ाई जा सके, लोगों को कुछ आमदनी दी जा सके, ताकि उनका जो है वो इस संकट की घड़ी में उनका जीवन यापन आसानी से हो सके। इसी दिशा में भारत ने भी बहुत ठोस कदम उठाए, बहुत बड़ा फाइनेंशियल पैकेज अभी कुछ ही दिन पहले जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया। इसके साथ ही साथ गवर्नमेंट ने और specifically ministry of tribal affairs ने जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस होता है, इसकी जो MSP होती है, मतलब मिनिमम सपोर्ट प्राइस, इसको रिन्यू कर दिया या रिवाइज कर दिया। मिनिमम सपोर्ट प्राइस के बारे में आप जानते ही हैं दोस्तों कि गवर्नमेंट जो है वो जिस अगर मार्केट में वो इजीली नहीं बिकता है कोई सामान, तो गवर्नमेंट जो है वो एक मिनिमम प्राइस पे उसको फार्मर्स से या ट्राइबल्स से खरीदने का वादा करती है, तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस वहाँ पर दिया जाता है। अब बेसिकली जो है वो अभी तक क्या होता था कि हर तीन साल पे इसको रिवाइज किया जाता था मिनिमम सपोर्ट प्राइस, प्राइस को माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस के लिए, लेकिन इस साल जो है वो एक एक्सेप्शन किया गया क्योंकि जो है वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस थे, इसलिए जो है वो इसको पहले ही रिवाइज कर दिया गया। तो इस वीडियो का हमारा जो है वो टॉपिक यही है। हम बात करेंगे ये जो चेंजेस हुए हैं वो क्या हैं। इसके बाद हम एक इंट्रोडक्शन लेंगे कि जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस की हम बात कर रहे हैं वो क्या है। लास्ट में हम जो है वो ट्राइफेड के बारे में जानेंगे, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के अंदर, अंदर जो है वो अंतर्गत एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि ट्राइबल वेलफेयर के लिए काम करती है। तो दोस्तों फिर आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। Revised MSP for minor forest produce. तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि कोरोना वायरस क्राइसिस के चलते जो है वो ट्राइबल जो लोग थे उनकी भी आमदनी धीरे-धीरे ख़त्म हो गई, धीरे-धीरे जो है वो बंद हो गई। इसमें क्या हुआ कि जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस होता है ये बेसिकली जो है वो दोस्तों फॉरेस्ट के प्रोडक्ट्स होते हैं जिनको कि कलेक्ट करके ट्राइबल लोग बेचते हैं और उससे जो है वो कुछ आमदनी करते हैं। तो इनकी भी MSP होती है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता है जो कि सरकार उनको देती है उसको प्रोक्योरमेंट के लिए। तो सरकार ने निर्णय ये लिया कि ट्राइबल लोगों की सहायता करने के लिए जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस होता है उसका मिनिमम सपोर्ट प्राइस रिवाइज किया जाए, और ऐसा करने के दौरान जो है वो सरकार ने या मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने उसको बढ़ा दिया है।
मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने 49 प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जिनका जो MSP है उसको बढ़ा दिया गया है। ये जो कदम उठाया गया है, जो MSP रिवाइज किया गया है, वो एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम के अंतर्गत किया गया है, जिसका नाम है mechanism for marketing of minor forest produce through minimum support price and development of value chain for minor forest produce. ये जो है वो स्कीम है जो कि जो ट्राइबल एरियाज होते हैं, ट्राइबल लोग होते हैं और जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस के गैदरर्स होते हैं, मतलब जो उनको इकट्ठा करके बेचते हैं, उनकी सोशल सेफ्टी के लिए ये स्कीम चलाई जाती है। वीडियो के शुरू में मैंने आपसे बताया था कि हम इसमें ट्राइफेड के बारे में बात करेंगे। तो ट्राइफेड का दोस्तों फुल फॉर्म होता है tribal cooperative marketing development federation of India. ये जो है ये मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के अंदर में जो है वो एक एजेंसी है और इस जिस स्कीम की हमने अभी आपसे बात की, mechanism for marketing of minor forest produce वाली जो स्कीम थी, उसके लिए नोडल एजेंसी जो है वो यही है। और इसने कई सालों से पिछले जो है वो रिकमेंडेशन दिया है कि माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस का जो MSP है उसको बढ़ाया जाना चाहिए। और ये भी मैंने आपको पहले बताया था कि हर तीन साल पे इसको रिवाइज किया जाता था। मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के अंदर में जो है वो एक प्राइसिंग सेल होती है जो कि इस पे विचार करती है और इसको रिवाइज करती है हर तीन साल पे, लेकिन इस बार जो है वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी सर्कमस्टेंसेस के चलते इसको पहले रिवाइज कर दिया गया। अब आइए दोस्तों हम जान लेते हैं कि आखिर ये माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस होता क्या है। तो फॉरेस्ट राइट्स एक्ट जो 2006 का था, जिसको कि the scheduled tribes and other traditional forest forest dwellers recognition of forest right act कहा जाता है, इसके अंतर्गत जो है वो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस की डेफिनेशन दी गई है। माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस के अंदर क्या-क्या चीज़ें आती हैं? Bamboo, cane, fodder, leaves, gums, waxes, dye, resins और कई तरह के फूड आइटम्स जैसे कि nuts, wild food, fruits, honey, lac, tussar, ये सारी चीज़ें जो है वो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस के अंतर्गत आती हैं, जिनको कि जो इनको गैदरर्स होते हैं, इनके जो इनको इकट्ठा करने वाले होते हैं, उनको इकट्ठा करके वो जो है वो मार्केट में बेचते हैं या जो है वो मिनिमम सपोर्ट प्राइस के अंतर्गत जो है वो गवर्नमेंट को दे देते हैं। इसके बाद जो है वो दोस्तों पीसा जो उन्नीस सौ छियानवे का एक्ट था और इसके बाद जो है recognition of forest right forest rights act जो 2006 का था, इसने जो है वो एक डिसीजन लिया था कि जो भी फॉरेस्ट प्रोड्यूस होता है, मतलब फॉरेस्ट के अंदर जो भी प्रोडक्शन होता है माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस का, उसकी ओनरशिप जो है वो पूरी तरह से जंगल में रहने वाले लोगों, ट्राइबल लोगों के हाथ में होती है। तो इससे क्या होता है कि वो लोग जो है वो उनको इकट्ठा करते हैं, उनको जो है वो प्रोसेस करते हैं, उनको बेचते हैं और उससे जो है उनकी फिक्स्ड आमदनी होती है जो कि उनको मिलती है, उनसे उससे उनका जीवन यापन आसानी से हो जाता है।
अब माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस की हमने बात कर ली, तो आइए देख लेते हैं कि इसका सिग्निफिकेंस क्या है इंडिया में। तो दोस्तों 2011 में National Committee on Forest Right Act की एक रिपोर्ट आई थी। इस रिपोर्ट ने बताया था कि देश में लगभग 100 मिलियन फॉरेस्ट ड्वेलर्स ऐसे हैं, जंगल में रहने वाले लोग ऐसे हैं जो कि माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस पर खाने, रहने, दवाओं और कैश इनकम के लिए निर्भर होते हैं। इस रिपोर्ट में यह भी पाया गया कि 20 से 40% तक जो एनुअल इनकम होती है ट्राइबल लोगों की या फॉरेस्ट प्रोड्यूस के का जो बिजनेस करते हैं, वो पूरी तरह से जो है वो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस पे निर्भर होती है। और इसके साथ ही साथ ये लोग जो है वो अपने दिन का मेजॉरिटी का हिस्सा, मतलब बहुत बड़ा समय जो है वो इसके कलेक्शन में बिताते हैं। इसके बाद जो है वो 2011 में एक हक कमेटी रिपोर्ट आई थी। हक कमेटी रिपोर्ट ने क्या बताया कि ऐसे 14 major minor forest produce items हैं जिन पर कि सरकार ने 1900 करोड़ रुपए उनके प्रोक्योरमेंट पर खर्च किया। तो आप ये समझ सकते हैं कि माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो होता है वो एक बहुत बड़ा पोर्शन है गवर्नमेंट का, जहां पर गवर्नमेंट जो है वो ट्राइबल्स की हेल्प करती है। आप खुद ही फिगर्स देख लीजिए, 1900 करोड़ रुपए इसके प्रोक्योरमेंट पर खर्च हुआ। सिर्फ 14 ऐसे प्रोडक्ट्स थे जिनके प्रोक्योरमेंट पर प्रोक्योरमेंट पर 1900 करोड़ रुपए खर्च हुआ। फिर अब दोस्तों देख लेते हैं कि कैश इनकम जो होती है वो अलग है, जो उनके खाने का इंतज़ाम उससे होता है, रहने का इंतज़ाम होता है, मेडिसिन्स का इंतज़ाम होता है, वो सारी चीज़ें अलग हैं। साथ ही साथ इसका एक फ़ायदा और भी होता है, जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस होता है इसका जो कलेक्शन होता है वो जनरली महिलाएं करती हैं, और ऐसी महिलाएं जो कि इसका कलेक्शन करती हैं और इसको जो है वो बेचती हैं, तो इससे एक फ़ायदा और भी होता है कि महिलाओं को जो है वो फाइनेंशियल फ्रीडम मिलती है, उनका जो है वो सशक्तिकरण होता है। तो एक इसके जो फाइनेंशियल फ़ायदे हैं वो एक तरफ हो जाते हैं, साथ ही साथ इसका एक ये बहुत बड़ा फ़ायदा ये भी होता है कि जो महिलाएं होती हैं, ट्राइबल महिलाएं होती हैं, उनका बहुत ज़्यादा एम्पावरमेंट, फाइनेंशियल एम्पावरमेंट इस जो है वो कलेक्शन के माध्यम से होता है। अब हमने माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस के बारे में जो जानकारी हम हमको चाहिए थी हमने ले ली। अब आइए छोटा सा इंट्रोडक्शन ले लेते हैं जो tribal cooperative marketing development federation of India या ट्राइफेड होती है। तो मैंने आपको पहले ही बताया, ये मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के अंतर्गत एक नेशनल लेवल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि जो ट्राइबल लोग होते हैं उनके सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट पर काम करती है। इसका मेन लक्ष्य जो होता है वो ये होता है कि जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं या ट्राइबल्स हैं वो जो भी आइटम प्रोड्यूस करते हैं, जो भी आइटम कलेक्ट करते हैं, उनकी प्रॉपर मार्केटिंग इंश्योर करना वो ट्राइफेड का काम होता है। मतलब कि जैसे माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस की बात करें तो हो सकता है कि उसको नॉर्मली जो है वो बेचना मार्केट में वो मुश्किल हो, तो उसी चीज़ को जो है फैसिलिटेट करता है, उसी चीज़ को आसान बनाता है ट्राइफेड। ट्राइफेड की जो स्थापना हुई थी 1987 में हुई थी और तब से लगातार जो है वो इस फील्ड में ये बहुत एक्टिव है।
तो दोस्तों, इस वीडियो में जानने के लिए इतना ही था। हमने जान लिया कि गवर्नमेंट ने जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस का MSP यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस बढ़ाया है वो क्या है, उसमें जो है वो जो बेसिक जानकारियाँ थी वो हमने ले ली। हमने माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस के बारे में जाना, उसकी सिग्निफिकेंस के बारे में जाना और थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हमने ट्राइफेड का भी ले लिया। तो अब अगले वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी। Take care.